नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम अनिल डॉलर है और वीडियो को स्टार्ट करने से पहले यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो आप सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। Good morning. आज का वीडियो हमारा कस्टम CSS के बारे में है। तो बेसिकली अगर आपके पास कोई WordPress की थीम है, उसे आप उस थीम के अंदर आप CSS include करना चाहते हैं तो आज का वीडियो आपके लिए बेनिफिशियल होगा। तो कुछ क्वेश्चंस मैं नोट डाउन कर रहा हूँ। How to include styles in WordPress, how to include stylesheet in wordpress theme, how to include style.css in WordPress, या फिर आपका क्वेश्चन है how to include css in wordpress theme, how to include css in WordPress custom themes। अगर आपके ये सारे क्वेश्चंस में से कोई एक क्वेश्चन है तो डेफिनेटली आज का वीडियो हमारे लिए बहुत बेनिफिशियल होगा। तो बेसिकली यहाँ पर जो है मैं चार फंक्शंस आपको बता रहा हूँ। पहला फंक्शन है bloginfo('stylesheet_url), दूसरा फंक्शन है bloginfo('stylesheet_directory(), तीसरा है get_stylesheet_uri() और चौथा है stylesheet_directory_uri(). यहाँ पर हमेशा ध्यान रखना, WordPress के अंदर जिस भी फंक्शन के नाम के आगे अगर गेट अंडरस्कोर आ जाए इसका मतलब वो फंक्शन रिटर्न कर रहा है, और जिस फंक्शन के आगे गेट अंडरस्कोर नहीं लिखा हुआ है वो फंक्शन एक्चुअल में एको कर रहा है। सो डेफिनेटली इनको हम वन बाय वन यहाँ से हम देखेंगे। सो चलिए हमारी थीम के अंदर जाते हैं। सो सबसे पहले तो आप अपने प्रोजेक्ट में चले जाइए और VS Code के अंदर उसको स्टार्ट कीजिए। सो मेरा प्रोजेक्ट C के अंदर, XAMPP के अंदर, htdocs के अंदर, अनिल डॉलर के अंदर, और डेफिनेटली ये मेरा प्रोजेक्ट फोल्डर है। यहाँ से मैं गिट बैश शेयर करूंगा और VS Code के अंदर आप इसको स्टार्ट कर लीजिएगा। तो यहाँ पर मैंने कोड डॉट किया तो ये पूरा के पूरा मेरा VS Code के अंदर स्टार्ट हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिए मेरा VS Code start हो गया है। अब मैं इसको थोड़ा फुल स्क्रीन कर देता हूँ। सो यहाँ पर अब इस टर्मिनल की मुझे ज़रूरत नहीं है, इसको बंद करें। यहाँ से एक कोलैप्स करके आपका पूरा टर्मिनल जो भी आपका वर्क स्पेस है आपको यहाँ पर दिखाई देगा। आपकी थीम जो है उसकी एक पर्टिकुलर लोकेशन है, WP content theme, and then आप my theme पे वर्क कर रहे हैं। तो अगर मैं इसके बैकएंड एरिया में अगर जाके बताऊं तो आपको अपीयरेंस में जाना है और थीम सेक्शंस पे जाना है। यहाँ पर जाने के बाद देखिए आपके पास बेसिक तीन थीम्स तो आती है, 2019, 2020 और 2021। सो बेसिक थीम्स अवेलेबल हैं। सो डेफिनेटली एक थीम आपने अपनी कस्टम बना रखी है। प्रीवियस वीडियो के अंदर ये स्क्रीनशॉट कैसे लाते हैं, थीम का नाम कैसे देना है, वर्जन कैसे देना है, ऑथर का नेम, उसका एड्रेस और डिस्क्रिप्शन, ये सारी मेटा इंफॉर्मेशन हम style.css के अंदर ऊपर के मल्टी लाइन कमेंट वाले ब्लॉक में हम लिखते हैं। ये प्रीवियस वीडियो में मैंने आपको एक्सप्लेन किया हुआ है। अब जब मैं थीम को एक्टिवेट करूंगा और मैं फ्रंट एंड देखता हूं तो यहाँ पर हमारी जो CSS है वो अफेक्ट नहीं हो पाती है। तो जनरली होता ये है कि यहाँ पर आप अपनी थीम के अंदर जाते हैं और style.css में आपने कुछ भी कोड लिखा। फॉर एग्जाम्पल मैंने यहाँ पर लिखा मैं पूरी बॉडी का बैकग्राउंड कलर रेड करना चाहता हूँ। सो यहाँ पर मैंने लिखा बैकग्राउंड कलर रेड और यहाँ पर आप इंपॉर्टेंट दे दीजिएगा, सेव किया और आउटपुट देखेंगे तो कोई कलर रेड नहीं होगा, क्योंकि WordPress आपकी CSS file को, style.css file को ये डिटेक्ट नहीं कर रहा है। तो सबसे पहला काम है कि आपको WordPress को डिटेक्ट करवाना है कि style.css इस फाइल को कैसे WordPress रीड कर पाए, तो इसका लिंकिंग करना पड़ेगा। इसकी लिंकिंग करने के लिए जो आपका header.php है, यहाँ पर आपने डेफिनेटली अभी आपने इनलाइन स्टाइल यूज़ किए हुए हैं, इसलिए इनलाइन स्टाइल तो आपके काम कर रहे हैं, मगर जो एक्सटर्नल स्पेशल फाइल बनी हुई है थीम की वो डिटेक्ट नहीं हो रही है, वो नहीं काम कर रही है। इसके लिए आपको ये करना है कि आप इसका लिंक करें। सो हमें अच्छी तरीके से पता है एक्सटर्नल CSS को लिंक करने के लिए लिंक टैग यूज़ किया जाता है और ये लिंक टैग जो है हमारा सिर्फ सिंगुलर टैग है, इसलिए मैं इसको सेल्फ क्लोज कर रहा हूँ। अब यहाँ पर rel equals to stylesheet आपको लिखना है। यहाँ पर stylesheet लिखा और यहाँ पर लिंक href, हमेशा ध्यान रखना लिंक के साथ कौन सा एट्रीब्यूट होता है, href होता है। अब यहाँ पर जो href है, यहाँ पर आपको उसका एड्रेस जो है डायनेमिकली आपको जनरेट करवाना पड़ेगा, इसलिए आपको PHP block का स्टार्ट और PHP block का क्लोज लिखना है। उसके बाद यहाँ पर जो है आपको इन चार फंक्शन में से कोई एक यूज करना है। अगर मैं ये bloginfo function use करता हूं तो यहाँ पर ध्यान देखिए कि bloginfo के आगे get underscore नहीं लिखा हुआ है, इसका मतलब है यहाँ पर मुझे एको लिखने की ज़रूरत नहीं है। आप डायरेक्टली किस फंक्शन को यूज कर सकते हैं, stylesheet bloginfo stylesheet URL। ये सेव किया, लास्ट में सेमीकॉलन लगा देना। ध्यान ये रखना है कि डबल कोट्स के अंदर PHP का टैग आपने लिखा और bloginfo stylesheet URL आपको फंक्शन को कॉल करवाना है। Then save किया और आउटपुट देखते हैं। आप इमीडिएटली देख सकते हैं कि मेरे पूरे बॉडी का कलर रेड हो गया है। इसका मतलब कहीं ना कहीं मेरी style.css file जो है एक्चुअल में लोड हो गई है। सो इसको और अच्छी तरीके से समझने के लिए आप कंट्रोल you press करें, U for underline. So U पर आप देखेंगे, सो जैसे ही आप अपने टेम्पलेट का कोड देखेंगे तो देखिए ये जनरेट हो गया है। आपने एक चीज और नोटिस करी होगी कि bloginfo के आगे मैंने एको नहीं लिखा है, क्योंकि bloginfo के फंक्शन के अंदर इंटरनल कहीं ना कहीं एको होता है। अगर आप bloginfo function के बारे में और कुछ जानना चाहते हैं तो आप थोड़ा बहुत गूगल कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने लिखा bloginfo stylesheet URL, इतना सा आप लिख के WordPress की जो ऑफिशियल वेबसाइट है developer.wordpress.org, इसके अंदर आप जाइए और यहाँ पर आप फंक्शन की डेफिनेशन को अगर थोड़ा सा स्टडी करें तो आपको पता चल जाएगा कि bloginfo function के अंदर एक्चुअल में क्या होता है, अंदर की ओर एको होता है। इसलिए अगर अंदर एको है तो कॉलिंग करते समय आपको एको देने की जरूरत नहीं है।
सो ये तो चलिए दोस्तों, ये तो पहला हमारा जो है पहला तरीका हो गया किसी भी CSS को लोड करवाने का। अब मैं आपको दूसरा तरीका बता रहा हूँ। सो दूसरा तरीका ये है कि उसके अंदर आपको अपनी डायरेक्टरी तक आपको जाना पड़ेगा। सो डेफिनेटली जो मेरी डायरेक्टरी है वो यहाँ तक अवेलेबल है। सो WP content, themes और माई थीम्स तक अवेलेबल है। सो ये जितना भी स्ट्रक्चर है, ये जितना भी स्ट्रक्चर मैंने सिलेक्ट किया हुआ है, ये हमारा डायरेक्टरी स्ट्रक्चर है, थीम की डायरेक्टरी तक का है। सो stylesheet directory है हमारी basically. So stylesheet directory है। सो यहाँ पर हमें ये करना है कि जैसे ही मैं ये bloginfo stylesheet directory अगर करता हूँ तो यहाँ पर हमें जाके कोड में जाके ये पेस्ट करेंगे एंड then यहाँ पर जो है मैंने पेस्ट किया, सेव किया एंड then output में हमने देखा, यहाँ पर रिफ्रेश किया, देखिएगा stylesheet नहीं आई है। मगर सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि अगेन आपको कंट्रोल you press करना है और स्ट्रक्चर को समझना है। तो यहाँ पर देखिए कि अब मेरा जो स्ट्रक्चर आ रहा है WP content के अंदर, थीम के अंदर माई थीम आ रहा है। सो एक बात तो ये हो गई कि अगर आप bloginfo stylesheet URL लिखोगे तो आपको डायरेक्ट style.css तक का पूरा जो एड्रेस है वो आपको मिल जाएगा। मगर यदि आप इस फंक्शन को यूज कर रहे हैं तो आपको थोड़ा सा एड्रेस बनाना पड़ेगा, क्योंकि ऑलरेडी आपके पास आपकी कस्टम थीम तक का तो एड्रेस है ही सही, तो बस आपको अपना कस्टम एड्रेस और बनाना पड़ेगा। वो आप कैसे बना सकते हैं, यहाँ फंक्शन के बाद यहाँ जाके यहाँ पर आप PHP में कमेंट कर रहे हैं और यहाँ पर देखिए लास्ट में जब आपने कंट्रोल you press किया होगा कि एक स्लैश यहाँ पर लगाना पड़ेगा, इसलिए यहाँ पर ये डॉट है, कंकैटिनेशन ऑपरेटर है, और यहाँ पर आप स्लैश लिखें और यहाँ पर आपकी मेन CSS का आपको एड्रेस यहाँ पर कंकैटिनेट करके लिखना पड़ेगा। तो ये दूसरा तरीका हो गया stylesheet को इंक्लूड करने का। सो इसको सेव करें और एक बार फिर से कंट्रोल you press करके इसका रिफ्रेश करके देखेंगे। सो डेफिनेटली यहाँ पर मैं एक बार रिफ्रेश करके आपको बता देता हूँ और कंट्रोल you press किया और यहाँ पर हम देख सकते हैं कि stylesheet इंक्लूड नहीं हुआ है और इसका रीजन यहाँ पर इसको कंकैटिनेट करने के बाद यहाँ पर इसको कंकैटिनेट किया और यहाँ पर मैं इसको अगर एको करवाऊं, सेव किया और आउटपुट हम देखें, सो डेफिनेटली ये देखिए, ठीक है। सो यहाँ पर हमारा ये दूसरा तरीका हो गया कि इस प्रकार से आप stylesheet ले सकते हैं। सो बेसिकली यहाँ पर हो रहा है bloginfo, then अलग से आप जो है एको करवा रहे हैं। कुल मिला के आप style.css तक की फाइल का जो एड्रेस है आप बनाने की कोशिश कर रहे हैं, आप लिंकिंग करवा रहे हैं। बट सबसे ईजी जो है वो आपका bloginfo ही है, bloginfo stylesheet URL। So ये पहला तरीका मैंने आपको बता दिया है, दूसरा तरीका भी मैंने आपको बता दिया है। अगर bloginfo stylesheet directory आप यूज कर रहे हो तो एडिशनल style.css तक का आपको एड्रेस पूरा बिल्ड करना पड़ेगा, जो कि मैंने आपको करके बता दिया है। अब तीसरा यहाँ पर हम देखते हैं get_stylesheet_uri(). तो बेसिकली यहाँ पर क्या है, इसी फंक्शन को आप कॉपी कर लें और यहाँ पर PHP block को पूरा खाली करें। ये मैंने खाली किया। अब यहाँ पर मैंने आपको बता रखा है कि WordPress के अंदर जब भी कोई फंक्शन के आगे गेट अंडरस्कोर लिखा जाता है तो वो फंक्शन अंदर से रिटर्न कर रहा होता है। तो उसलिए आपको यहाँ पर क्या करना ज़रूरी है, एको करना ज़रूरी है। तो जो भी WordPress का फंक्शन जिसमें गेट अंडरस्कोर लिखा हुआ है, रूल आज ही मैं आपको बता रहा हूँ कि जिस भी फंक्शन के आगे गेट अंडरस्कोर लिखा है उससे जस्ट पहले हमेशा आपको याद रखना है क्या लिखना है, एको लिखना है। सो यहाँ से मैं सेव किया और आउटपुट आपने यहाँ से देखा। ये देखिए stylesheet अगेन मेरी आ गई है। ये देखिए पूरा URL इसने जनरेट कर दिया है। अब मैं जानबूझ के जो है मैं जो बोला गया है वो फॉलो नहीं कर रहा हूँ, get underscore stylesheet URI direct लिख रहा हूँ। और अब मैं अपना एड्रेस देखता हूँ कि क्या मेरे style.css का एड्रेस जनरेट हुआ, नहीं हुआ। कंट्रोल you press करिए, देखिए कोई एड्रेस जनरेट नहीं हुआ है। सो बेसिकली आपको ये गोल्डन रूल ध्यान रखना है कि जिस भी फंक्शन के आगे गेट अंडरस्कोर लिखा हुआ है 100% उसको आपको आगे क्या लिखना पड़ेगा, एको लिखना पड़ेगा, तभी वो वैल्यू को रिटर्न करेगा, एको करेगा। सो यहाँ से ये देखिए हमारी stylesheet यहाँ से जनरेट हुई है। अब मैं आपको वापस से एक चौथा तरीका और बता देता हूँ stylesheet को इंक्लूड करने का। उसमें अगेन आप नाम से ही पता चल गया होगा कि ये डायरेक्टरी का थीम की डायरेक्टरी जो है वो एड्रेस बताएगा। फिर अगेन मुझे style.css को अलग से उसको पूरा URL को बिल्ड करना पड़ेगा। सो यहाँ पर मैं गया, कॉपी किया, इस पूरे फंक्शन को मैंने कॉपी किया और इस फंक्शन को मैंने यहाँ पर लिखा, सेव किया और आप आउटपुट पे जाके देखें, ये यहाँ पर मैं आउटपुट पे गया, मेरी CSS अभी नहीं आएगी। उसका रीजन क्यों है तो कंट्रोल you press करके सोर्स कोड तक देखना है और आपको समझना है कि एड्रेस आपकी my theme तक आया है, आपका प्रॉपर एड्रेस बिल्ड नहीं हुआ है। तो अब प्रॉपर एड्रेस बिल्ड करना है तो आपको पता है my theme के अंदर style.css नाम की फाइल पड़ी हुई है, तो आप डायरेक्टली उसको बिल्ड कर सकते हैं। सो बिल्ड करने के लिए आप अपने कोड में जाइए। अगेन आप देखिए कि एको मैं ऑलरेडी लगा चुका हूं, तो अब अगला जो है कंकैटिनेट करने के एको लगाने की जरूरत नहीं है। सो यहाँ पर ये थोड़ा सा डिफरेंस है कि यहाँ पर मुझे एको लगाने की जरूरत नहीं है क्योंकि इस पूरे स्टेटमेंट में मैंने आगे की ओर एको पहले से लगा चुका हूँ। सो देखते हैं, चलिए हमारा ये जो चौथा तरीका है वो काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है। देखिए यहाँ पर काम कर गया। अगेन आप कंट्रोल you press करें और आप देख सकते हैं कि मेरी थीम का जो एड्रेस है वो प्रॉपर बिल्ड हुआ है। तो इस वीडियो के अंदर मैंने आपको एक कस्टम CSS कैसे लिंक करना है वो मैं आपको बताया। अब जब आपने कस्टम CSS use कर ही लिया है, आपकी style.css आपने इंक्लूड करवा दिया है, तो सबसे इजी वाला जो तरीका है वो bloginfo आप ले लीजिए। सो bloginfo यहाँ पर हम लेते हैं और मैं ये सबसे इजी वाला आपको करके बता देता हूँ। सो ये किया मैंने, यहाँ पर गए और मैंने रिफ्रेश किया।
देखिए stylesheet आ रहा है, कंट्रोल you press किया और ये आ रहा है। सो ये हमारा पहला तरीका मैंने इंप्लीमेंट किया। और ये जितना भी स्ट्रक्चर जो मैंने अभी इनलाइन लिखा हुआ था यहाँ से आप कट कर लें, क्योंकि ये सिर्फ टेम्पररी था। परमानेंट जितना भी कोड रखना है CSS का आपको style.css में ही रखना है। तो ये पूरा के पूरा कोड आप यहाँ पर रखिए। सो यहाँ पर ये मैंने पूरा के पूरा कोड रखा और सेव करें। और इस header.php में से इस स्टाइल टैग का कोई काम नहीं है, इसको आप यहाँ से हटा दीजिए और आप अपने ब्राउज़र में जाइए और रिफ्रेश करिए यहाँ से। तो जैसे ही मैंने रिफ्रेश किया, देखिए मेरे हेडर, मेरे कॉलम सारे अभी भी बने हुए हैं, कोई दिक्कत नहीं आ रही है। सो डेफिनेटली इस प्रकार से जो है आप कस्टम CSS को इंक्लूड करवा सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो में style.css को सबसे बेस्ट तरीका जो होता है WordPress में इंक्लूड करने का, वो तरीका जो है मैं आपको नेक्स्ट मेथड में नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। इस वीडियो में तो मैंने आपको चार तरीके आपको बता रखे हैं style.css को इंक्लूड करने का, मगर एक और पांचवा जो मेथड है जो कि सबसे बेस्ट माना जाता है, हमेशा WordPress developer को वही मेथड यूज करनी चाहिए। वो मेथड किस प्रकार से हम अपनी stylesheet को इंक्लूड करवा सकते हैं WordPress के स्टैंडर्ड्स के अकॉर्डिंग, वो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। मैं आशा करता हूं कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा, तो इसको आप लाइक करें, फ्रेंड सर्कल में शेयर करें। Thank you.